नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो लेक्चर में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग इस प्रश्न को डिस्कस करेंगे जो कि यूपीएससी 2023 के General Studies Paper 2 में पूछा गया है। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है रोल ऑफ Presiding Officer, ठीक है, रोल ऑफ Presiding Officer किसका, स्टेट लेजिस्लेचर का, और किसके संदर्भ में बोल रहा है कि क्या रोल है Presiding Officer का स्टेट लेजिस्लेचर में, किसके संदर्भ में, maintaining order and impartiality in conducting legislative work and facilitating best democratic practice. तो सिंपली यहाँ पे पूछ रहा है कि जो Presiding Officer होते हैं, ठीक है, पीठासीन अधिकारी होते हैं राज्य विधायिकाओं में, उनका क्या भूमिका है विधायी कार्यों के संचालन व्यवस्था में और निष्पक्षता बनाए रखने में और लोकतांत्रिक जो परंपराएँ हैं उसको सुगम बनाने में। देखो यहाँ पे डेमोक्रेटिक जो प्रैक्टिस होती है, डेमोक्रेटिक प्रैक्टिस का क्या मतलब है कि डेमोक्रेसी को सुलभ बनाने में, यानी कि जो लोग वहाँ पे बोलना चाहते हैं उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी दें पार्टिसिपेट करने के लिए, अपनी बातों को रखने के लिए, डिस्कशन के लिए। और यहाँ पे मेंटेनिंग ऑर्डर्स का क्या मतलब है कि जो एम एल एज हैं वहाँ पे हंगामा ना करे, ठीक है, कोई फॉल लैंग्वेज यूज ना करे, जो हाउस के रूल्स रेगुलेशन हैं उसके हिसाब से वहाँ डिस्कशन करे, ये हमारा Maintaining Order हो गया। Impartiality का मतलब है, वैसे तो जो Presiding Officer होता है आ, वो जो मेजॉरिटी वाले जो पार्टी होती है उसी का एक मेंबर होता है, लेकिन उसका रोल होता है इम्पार्शियल वर्क करे, किसी पार्टी विशेष के रूप में ना वर्क करते हुए सबको इक्वल ट्रीट करे, इसको बोलते हैं impartiality in conducting legislative work. ठीक है, इस सब में रोल क्या है Presiding Officer का, ये आपको बताना है। देखो इंट्रोडक्शन में आप बता सकते हो कि इस स्टेट जो लेजिस्लेचर होते हैं उसके दो पार्ट होते हैं, कौन-कौन से, एक होता है Lower House, एक होता है Upper House। Lower House को हम बोलते हैं राज्य विधानसभा या स्टेट असेंबलीज, Upper House को बोलते हैं हम राज्य विधान परिषद या स्टेट काउंसिल। ठीक है, जो Lower House होती है, राज्य विधानसभा होते हैं, उसके जो Presiding Officer होते हैं उसको बोलते हैं Speaker और Deputy Speaker। ठीक है, क्या बोलते हैं, Speaker और Deputy Speaker, जो कि Article 178 से रिलेट कर सकते हैं इसको। और जो Upper House होती है या राज्य विधान परिषद होती है, स्टेट काउंसिल होती है, उसके जो Presiding Officer होते हैं उसको बोलते हैं हम चेयरमैन और डिप्यूटी चेयरमैन। ठीक है, जो कि Article 182 में इनका मेंशन किया गया है। तो ये आप इंट्रोडक्शन पार्ट में बता सकते हो। और जो ये हमारे Presiding ऑफिसर होते हैं वो बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करते हैं हाउस के ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, यानी जो रूल्स रेगुलेशन से फंक्शन करना चाहिए उसको मेंटेन करने के लिए, और जो भी हमारी legislative work है उसको इम्पार्शियल बनाने के लिए, किसी पार्टी को फेवर न करने के लिए, सब सबको इक्वल ट्रीटमेंट करने के लिए, और डेमोक्रेटिक प्रैक्टिस होती है उसको प्रमोट करने के लिए मेजर रोल प्ले करता है। अब कैसे करता है? तो पहले हम बात करते हैं हमारी Maintaining Order, जो हाउस की जो रूल्स रेगुलेशन है उसकी संचालन व्यवस्था को कैसे बनाता है। देखो, जो चेयरमैन Presiding ऑफिसर होता है वो प्रिजर्व करता है डेकोरम ऑफ हाउस, यानी हाउस का जो शिष्टाचार है उसको प्रिजर्व करता है। अब बहस और चर्चा को सभ्य तरीके से आ, पालन करने को बोलता है Presiding ऑफिसर। यदि कोई भी असभ्य तरीके से वहाँ पे बहस करता है या व्यवधान करता है तो उसको पनिश भी करने का अधिकार है Presiding ऑफिसर का, ठीक है। तो हॉट डिस्कशन, ये सब चीज़ों को सभ्य तरीके से डिस्कशन करें, जो रूल्स रेगुलेशन को फॉलो ना करें उसको इन्फोर्स भी करने का काम करता है, नियमों को इन्फोर्स करने का काम करता है, ठीक है। और यदि कोई भी नियम कानून को तोड़ता है, असभ्य तरीके से बात करता है, तो उसके लिए अनुशासनात्मक कार्रवाई भी करता है। जैसे कि अभी हाल ही के केस में आप देखोगे तो महाराष्ट्र की विधानसभा के जो स्पीकर थे वो पंद्रह सदस्यों को आ, निकाल दिए थे, ठीक है, निलंबित कर दिए थे, क्योंकि वो असभ्य तरीके से डिस्कशन कर रहे थे या जो हाउस की रूल रेगुलेशन है उसको फॉलो नहीं कर रहे थे। इस तरह से प्रिसाइडिंग जो ऑफिसर होती है वो रूल्स रेगुलेशन को मेंटेन करती है, हाउस की जो डेकोरम है उसको मैनेज करती है और रूल्स रेगुलेशन को इन्फोर्स करती है। दूसरा जो हमारे पार्ट है कि जो Presiding ऑफिसर है कैसे इम्पार्शियल और न्यूट्रल होके हाउस की जो फंक्शनिंग हो उसको वहाँ पे काम करती है। तो निर्णय लेने की निर्णय लेने में आप देखोगे तो पीठासीन पीठासीन जो अधिकारी होती है वो बहस में निष्पक्ष होता है, किसी के पक्ष में बात नहीं करता है, इम्पार्शियल होता है, किसी पार्टी को फेवर नहीं करता है, सबको इक्वल टाइम देता है अपने बातों को रखने के लिए, ठीक है। यहाँ पे निष्पक्षता बनाए रखता है, किसी आ, को फेवर नहीं करता है। फिर इक्वल अपॉर्चुनिटी भी देता है, न्यूट्रल भी रहता है, ठीक है। कोई भी अपना विचार व्यक्त करना चाहता है तो ऐसा नहीं है कि आ, जो रूलिंग पार्टी है उसको ज़्यादा टाइम दिया जाए या बाकी वाले को कम दिया जाए, ऐसा इनका रोल नहीं होता है। सबको संविधान सबको समान अधिकार और इंक्लूसिव डेवलपमेंट, यहाँ पे इंक्लूसिव डिस्कशन को प्रमोट करता है। फिर आप देखो कि डेमोक्रेटिक प्रैक्टिस को तो सबकी पार्टिसिपेशन को इंश्योर करता है कि सबको बोलने का अधिकार दे, ठीक है, ह्यूमन को भी या जो भी अलग अलग जो पार्टीज़ हैं उसको भी बोलने का अधिकार देता है। तो यहाँ पे इक्वल Participation democratic प्रैक्टिस को प्रमोट करता है। कन्फ्लिक्ट जो होते हैं उसको भी रिजॉल्व करता है। तो जो हमारी चेयरमैन या स्पीकर जो होते हैं, यदि किसी दल में कन्फ्लिक्ट है, कन्फ्लिक्ट को समाधान करने में भी हमारा रोल प्ले करता है। तो आप समरी में बता सकते हो कि जो पीठासीन अधिकारी होते हैं, प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं, वो लोकतांत्रिक सिद्धांतों को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और जो हाउस की Decorum होती है उसको मैनेज करते हैं, इंक्लूसिव इंक्लूसिव डिस्कशन को प्रमोट करते हैं, इम्पार्शियल रहते हैं और यहाँ पे बोल सकते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटी देते हैं सबको। देखिए इन सब रोल एक तरह से आइडियलिस्टिक है, रियल में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। कहीं कहीं पे जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो अपनी पावर का मिसयूज करते हैं और इनकी पावर में बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी नहीं है, ठीक है, कि आपका निश्चित यही पावर है, ट्रांसपेरेंसी की कमी देखने को मिलता है, अकाउंटेबिलिटी की भी कमी देखने को मिलता है। तो कभी-कभी जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं अपने रूलिंग पार्टी को फेवर करते हुए दिखते हैं। हालांकि आइडियलिस्टिक आप देखोगे तो इनका रोल इन सब चीज़ों के लिए, हाँ, इन सब चीज़ों के लिए इम्पार्शियल बनाया गया है, ठीक है। इस तरह से आप क्वेश्चन को अटेंड कर सकते हैं। तेरा दोस्तों आज का वीडियो डिस्कशन, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.